Good morning dear students. NCERT class ninth का जो मैथमेटिक्स का सॉल्यूशन चल रहा है उसमें आज अपन एक्सरसाइज 4.2 डिस्कस करने वाले हैं। लास्ट क्लास में अपन ने देखा कि किस तरह से linear equation in two variable जो होती है, है ना, टू वेरिएबल में Linear Equation को अपन ने सॉल्व करा, उसके जो है जनरल इक्वेशन से कंपैरिजन करके कुछ वैल्यू एबीसी की फाइंड आउट करी अपन ने। आज जो अपने को सीखना है वो solution of linear equation. My dear student, solution of linear equation होते क्या है, थोड़ा सा पहले समझिए, फिर मैं आपको इसके क्वेश्चन पे ले चलूंगा। For example two x plus three, two x plus y is equal to three एक क्या है, linear equation in two variable. यदि डियर स्टूडेंट्स मैंने इसमें कुछ वैल्यू रखी एक्स और वाई की, है ना, कोई सी भी वैल्यू मैं चेक करता हूँ, suppose x is equal to one और y is equal to one में एक वैल्यू पुट करता हूँ इसमें। अगर ये वैल्यू एक्स और वाई की जगह पर पुट करने पर देखो इक्वल टू में क्या है, थ्री है, और इस एल एच एस का भी सॉल्यूशन क्या आ जाए, एल एच एस जो ले रहा हूँ लेफ्ट हैंड साइड, इसमें एक्स और वाई की वैल्यू पुट करूँ और उसका सॉल्यूशन आर एच एस के बराबर आ जाए, तो मैं ये बोलूंगा कि ये जो एक्स और वाई की वैल्यू थी ये इस इक्वेशन के सॉल्यूशन हुए। फिर से ध्यान से सुनिए, मैं क्या कर रहा हूँ, एक एक्स की वैल्यू पुट कर रहा हूँ और वाई की दोनों, एक्स और वाई दोनों की वैल्यू पुट कर रहा हूँ। एल एच एस साइड में रखता हूँ और उसका सॉल्यूशन करता हूँ। अगर वो आर एच एस के बराबर आ जाता है तो मैं बोलूंगा कि x is equal to one और y is equal to one इस इक्वेशन के सॉल्यूशन है। अगर इक्वल टू नहीं आता है तो मैं बोलूंगा कि ये इसके सॉल्यूशन नहीं है। इसको बोला जाता है solution of a linear equation. Check करते डियर स्टूडेंट्स एक एग्जांपल, जैसे टू इंटू एक्स की जगह मैंने वन पुट करा, है ना, प्लस वाई की जगह वन पुट करा, क्या आ गया, two into one two plus one is equal to three. क्या आ गया, मतलब एल एच एस और आर एच एस बराबर आ गई, है ना, आर एच एस दोनों बराबर आ गई, थ्री इक्वल टू थ्री। तो मैं ये बोलूंगा कि जो x is equal to one, x और वाई की जो वैल्यू ली मैंने, सपोज यहाँ वन ली थी और यहाँ वन ली थी, is the solution of, is solution of, of linear equation, या ऐसा इक्वेशन का नाम लिख दीजिए two x plus y is equal to three. Clear? Value put करी और सॉल्व करा। माय डियर स्टूडेंट्स, जब एक लीनियर <clears throat> एक Linear Equation होती है उसमें और नंबर पुट करे मैंने, चलिए दूसरी वैल्यू हो सकता है कि एक ही वैल्यू पुट करने पर आ रही, दूसरी एक वैल्यू पुट करता हूं मैं। For example one by two और टू पुट करा मैंने एक्स और वाई की वैल्यू, तो मेरे पास इक्वेशन है two x plus y equal to three two x की value one by two plus y की वैल्यू टू टू से टू फिनिश टू और वन जुड़ेगा तो क्या जाएगा? इसका मतलब ये वन बाई टू और कॉमा टू एक्स और वाई की वैल्यू ये भी क्या है इसके? सॉल्यूशन है। ये भी क्या है इसके? सॉल्यूशन है। चलिए एक और वैल्यू मैं पुट करता हूँ सपोज़ थ्री कॉमा टू है ना? टू इंटू एक्स की जगह क्या पुट करूँ मैं? थ्री और वाई की जगह क्या पुट करूँ? टू। सॉल्व करा इसको मैंने तो ये सिक्स प्लस टू ये तो एट आ गया डियर स्टूडेंट जो कि आर एच एस के बराबर नहीं आया। इज़ नॉट इक्वल टू ऐसा लिखेंगे नॉट इक्वल टू थ्री यदि ये इसके नॉट इक्वल टू थ्री तो ये सॉल्यूशन नहीं है। नो आंसर क्या देंगे कि ये इसका सॉल्यूशन नहीं है। कहने का मतलब ये है डियर स्टूडेंट्स कि जब आप नंबर ऑफ़ पॉइंट रखेंगे इसमें तो बहुत सारे पॉइंट ऐसे मिलेंगे जिस पर जो है ये इसका सॉल्यूशन बनेगा मतलब ये इक्वेशन पूरी तरह सेटिस्फाई होगी और बहुत सारे पॉइंट ऐसे मिलेंगे जिन पर ये सेटिस्फाई भी नहीं होगी। तो ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर जब नंबर ऑफ़ सॉल्यूशन बहुत सारे आएँगे, पता ही नहीं कितने आएँगे, निकालते जाएँगे, अपन वैल्यू पुट करते जाएँगे तो यहाँ क्या होंगे? इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे, है ना? यहाँ पर इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन इस कंडीशन में क्या बोल सकते हैं? इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन इसका आंसर क्या हो जाएगा? लिख लीजिए, है ना? इस कंडीशन में आएँगे इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन है ना? क्योंकि अभी तो मैंने दो तीन निकाल के देखे, निकलना तो तय है इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन ओके अगर जैसे मैं यहाँ पर निकाला, एक निकलता और उसके बाद कोई नहीं निकलता तो पता चलता कि दिस यूनिक सॉल्यूशन एक ही सॉल्यूशन आ रहा है, लेकिन सॉल्यूशन ज़्यादा आ रहा है, इसलिए इनको इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन की कैटेगरी में रखेंगे। ठीक है, थोड़ा सा कंसेप्ट मैंने आपको बताया कि सॉल्यूशन होता क्या है इक्वेशन का। केवल इतना सिखाया मैंने आपको कि किसी इक्वेशन का सॉल्यूशन किसको बोलते हैं, अगर वो इक्वेशन वो पॉइंट जो है एक्स और वाई के जो वैल्यू है वो उस इक्वेशन में पुट करने पर यदि वो उसको पूरी तरह से सेटिस्फाई पूरी तरह से सेटिस्फाई मतलब एक्स और वाई एल एच एस और आर एच एस की वैल्यू क्या है, समान आ जाती है, इसका मतलब वो बैलेंस है बैलेंस है मतलब ये इसका सॉल्यूशन है। क्लियर चलिए क्वेश्चन से देखते हैं डायरेक्ट और कुछ कंसेप्ट क्लियर होंगे आपको। जैसे इस एक्सरसाइज 4.2 का <clears throat> क्वेश्चन नंबर वन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, इस एक्सरसाइज का शुरुआती क्वेश्चन है, लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसमें आपके लगभग सभी कंसेप्ट में क्लियर करने वाला ध्यान से देखिएगा।
ठीक है, क्वेश्चन है dear students, which one of the following option is true, है ना। ये दिए गए ऑप्शन है नीचे वन टू थ्री, तीन ऑप्शन है, इनमें से कौन सा ट्रू है एंड वाई, और क्यों सही है, है ना। तो एक इक्वेशन दी y is equal to three x plus five has, एक इक्वेशन दी है y is equal to three x plus five, और वो बोला है कि क्या इसका एक यूनिक सॉल्यूशन होगा, क्या इसके केवल दो सॉल्यूशन होंगे, या इसके इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन होंगे। ठीक है डियर स्टूडेंट, चेक करेंगे सबसे पहले क्या होगा इसका प्रोसेस। इसमें क्या करें, एक्स वाई की वैल्यू चेक करें। अब ये y is equal to three x plus five लिखी है इक्वेशन, तो ये तो थोड़ा सा अपने लिए और आसान हो गया कि भैया y is equal to three x plus five लिखा ही है, केवल यहाँ x की वैल्यू पुट करते जाए तो y की वैल्यू मिलेगी। चलो मैं पुट करता हूँ x की वैल्यू सबसे छोटी जीरो। मैंने देखा कि जीरो पुट करा तो यहाँ थ्री इंटू जीरो हो जाएगा प्लस फाइव हो जाएगा, वैल्यू क्या मिल जाएगी, आंसर मेरे को फाइव मिल गया। माय डियर स्टूडेंट, जब इसको x और y के फॉर्म में लिखूंगा तो x और y का जो पॉइंट मिला या वैल्यू मिली मेरे को, कब, जब x की वैल्यू मैंने जीरो पुट करी तो y की वैल्यू मेरे को क्या मिली, फाइव, ये लिख दिया मैंने, यही मिला। इससे आगे बढ़ा मैं, suppose x is equal to मैंने क्या करा, वन पुट करा, y की वैल्यू चेक करी क्या आ रही है, three into one plus five, okay. तो इसको देखा तीन और पांच देखा कितना हो गया, आठ। कहने का मतलब ये भैया कि x और y की बात करूँ यदि मैं, तो मैंने क्या करा, x की वैल्यू वन पुट करी तो मेरे को y की वैल्यू कितनी मिली, आठ, यही हुआ। ठीक है, आगे चेक करता हूँ, x is equal to two put करता हूँ तो y की वैल्यू क्या मिलती है, मैंने इक्वेशन में पुट करा three into two plus five, कितना हुआ, तीन दून छः और पाँच ग्यारह। मैंने ये देखा कि भैया मेरे को x और y की जो वैल्यू यहाँ पर मिल रही है, जब मैंने x की वैल्यू टू पुट करी तब मेरे को y की वैल्यू कितनी मिली, ग्यारह, है ना। तो मैंने क्या करा, zero one two three four five six ऐसे बहुत सारे नंबर रखते गया। तो ये क्या होंगे, ये जो मैं नंबर रख रहा हूँ और उस पर कुछ ना कुछ y की वैल्यू मिल रही माय डियर स्टूडेंट्स, ये जो है दोनों जीरो, जैसे ये पहला आया जीरो कॉमा फाइव, ध्यान से समझना, जीरो कॉमा फाइव, ये सब क्या है, ये इसके सॉल्यूशन है। ये सब क्या है, this is the solution of equation, है ना। ये क्या है, सॉल्यूशन ऑफ equation. अच्छा कैसे बोल दिया सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन? तो मैंने पहले ही चेक करके बताया ना आपको कि एक्स और वाई की वैल्यू पुट कर दीजिए। चलो एक एग्जांपल पुट करता हूँ, एक नंबर पुट करता हूँ भैया, जीरो कॉमा फाइव को ही मैं पुट करता हूँ। जीरो मतलब एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू कितनी है? पाँच, ये रख दिया मैंने पाँच। कौन सी इक्वेशन में रख रहा हूँ ध्यान रहे, y is equal to three x plus five में पुट करके देख रहा हूँ दोनों साइड। भैया मैं सॉल्यूशन कब बोलता हूँ? जब दोनों साइड एल एच एस और आर एच एस बराबर हो जाए। तो y की वैल्यू क्या पुट करी मैंने यहाँ पाँच दिया हुआ है ये पॉइंट में जीरो कॉमा फाइव में, into three into zero plus five. भैया ये टर्म तो जीरो बन गई, तो five is equal to five आ गया कि नहीं? इसीलिए तो मैंने बोला कि ये सारे पॉइंट क्या है, इस इक्वेशन के सॉल्यूशन है। अब मैंने तो जीरो वन टू थ्री केवल तीन ही पॉइंट रखे माय डियर स्टूडेंट। जब आप रखते जाओगे तो आप थक जाओगे, इतने नंबर ऑफ पॉइंट रखोगे, है ना, सॉल्यूशन आते जाएँगे आते जाएँगे बहुत सारे। तो जब नंबर ऑफ सॉल्यूशन बहुत सारे आ रहे तो मेरे को यहाँ से क्लियर पता चल रहा है कि इसका जो ऑप्शन होगा वो कौन सा सही होगा, option number third. Option number third सही होगा। मतलब इसके जो सॉल्यूशन होंगे वो डियर स्टूडेंट होंगे इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन। क्या होगा? ऑप्शन थर्ड जो है आपका, है ना, इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन। केवल एक सॉल्यूशन निकलता, उसके बाद अगर नहीं निकलता तो देखते भैया कि भैया इसके सॉल्यूशन नहीं निकल रहे, यहाँ तो इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन आती जा रहे, तो इसका आंसर हो गया इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन। ठीक है, ये तो इस क्वेश्चन नंबर वन था आपका। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखें, इस एक्सरसाइज का क्या बोलता है, है ना, यूनिक सॉल्यूशन। ये तीनों ही केस कहीं ना कहीं अपन चेक करेंगे, देखते हैं क्या करा अपन ने। एक क्वेश्चन करा जिसमें अपने को ऑप्शन दिए हुए थे, अपन ने चेक करा और बताया कि इसमें क्या होता है, इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन है। ओके, क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर दो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो दिया है, write four solution of each of the following equation, है ना। इसमें क्लियर बोल दिया कि each of the following equation जो दी है उसके चार चार सॉल्यूशन लिखिए। सिंपल से चार चार सॉल्यूशन निकालना, तो जैसे मैंने अभी आपको पुट करना सिखाया, सिंपल वैल्यू जो मैंने टू तक पुट करी उसको अब चार नंबर तक वैल्यू पुट कर दीजिए, है ना। कैसे पुट करना है और कैसे निकालना है, सिंपल सी बात करूँ यदि मैं तो क्वेश्चन नंबर वन ले लेते हैं अपन।
भैया क्वेश्चन नंबर वन क्या है? Two x plus y equal to seven है है ना? क्वेश्चन नंबर वन क्या है? Two x plus y equal to seven. क्या करूँ मैं इसमें x की वैल्यू पुट करूँ? ज़ीरो। और y की वैल्यू देखता हूँ मैं। यहाँ से y की वैल्यू निकालना तो पहले इस इक्वेशन को ऐसे कन्वर्ट कर लीजिए। Y is equal to seven minus two x, कोई दिक्कत है है ना? अब यहाँ y is equal to निकालना है तो मेरे को seven minus two into zero कर देना चाहिए x की वैल्यू। आंसर क्या आ गया? सेवन आएगा क्योंकि टू इंटू टू तो ज़ीरो हो जाएगा, है ना? कुल मिला के यदि देखा जाए यहाँ तो x और y की वैल्यू मेरे को क्या मिली भैया? X कॉमा y जो मेरे को मिला यहाँ पर, क्या मिला? जब मैंने x की वैल्यू ज़ीरो पुट करी तो y की वैल्यू मेरे को सेवन मिली। ये हो गया एक सॉल्यूशन। अपने को उसने कैसे पूछे? चार सॉल्यूशन पूछे। चलो x is equal to one put करते हैं तो y is equal to seven minus two x, seven minus two x मतलब x की वैल्यू वन, आगे देखा तो सेवन माइनस टू मतलब यहाँ आ गया फाइव। तो कुल मिला के ये जो आंसर आ जाएगा x कॉमा वाई का क्या आया? जब x की वैल्यू वन पुट करी तब y की वैल्यू कितनी मिली? फाइव। ये हो गया इसका एक और सॉल्यूशन। भैया तीसरा सॉल्यूशन निकालना, x is equal to two put करा, y is equal to check करता हूँ, seven minus two into x की वैल्यू थ्री, आंसर आ जाता है दो तिया छः, सेवन माइनस सिक्स वन, है ना। तो यहाँ जो पॉइंट मिलेगा x कॉमा वाई आपको वो मिल जाएगा जब टू पुट करता हूँ तो वन आता है। क्लियर? टू एक्स है तो ये टू होगा ना, two two four seven three आ जाएगा ये, तो आंसर आ जाएगा थ्री यहाँ पे, टू कॉमा थ्री। भैया x is equal to क्या पुट करता हूँ मैं? थ्री, तो y की वैल्यू चेक करता हूँ क्या आएगी, seven minus two into three, अब की बार वन आएगा, है ना, अब की बार आंसर वन आएगा, इसलिए x कॉमा वाई की मैं बात करूँ यदि तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जब थ्री पुट करता हूँ तब वन आता है। ये हो गया ना चार सॉल्यूशन, तो ये क्या हो गए इसके सॉल्यूशन। अब डियर स्टूडेंट इस सॉल्यूशन को लिखने का तरीका है सिंपल, तुम चाहो तो इसको जो है सॉल्यूशन ऐसा लिख के दे सकते हो चारों सॉल्यूशन। यदि आपके पास समय है तो आप उसको एक टेबल फॉर्म में इंसर्ट कर सकते हो, ठीक है। टेबल फॉर्म में इस तरीके से आप उसको इंसर्ट कर सकते हो, जैसे एक्स हो गया और वाई।
है ना? भैया आपको आंसर देना है चार सॉल्यूशन के। तो क्या करा मैंने? X की वैल्यू जब ज़ीरो पुट करी थी तब मेरे को सेवन मिला था, x की वैल्यू जब वन पुट करी तब मेरे को फाइव मिला, x की वैल्यू जब टू पुट करी आंसर मिला एट, x की सॉरी टू पुट करा तो आंसर मिला थ्री, एट नहीं है थ्री, है ना? और जब थ्री पुट करी तो आंसर मिला वन। ये हो जाएगा इसका सॉल्यूशन। तो आप लोग इसको क्या है उसको टेबल फॉर्म में आंसर दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। ये था इसका फर्स्ट पार्ट, केवल ध्यान रहे। अभी अपने पास इसका सेकेंड पार्ट है, इसका थर्ड पार्ट है, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर सेकंड पे आ जाओ। क्या दिया सेकंड देखिए, सेकंड दिया है P X plus Y. Actual में पी एक्स नहीं है, पाई है, है ना? ये आपका pi x plus y is equal to nine, ये क्वेश्चन है। इसको पहले क्या करो, एक एक्स या वाई में वैल्यू निकाल लो, जरूरी नहीं है, ध्यान से यहाँ पर एक बात बताना चाह रहा हूँ मैं आपको, नाइन माइनस पाई एक्स कर दिया, जैसे मैंने यहाँ पर पाई एक्स को इधर ट्रांसफर करा, आप वाई को भी ट्रांसफर कर सकते थे, जरूरी नहीं है कि वाई की वैल्यू निकालनी या एक्स की, किसी की एक की वैल्यू निकालिए और एक की वैल्यू पुट करते जाइए, दूसरे की गेट होती जाएगी, है ना। सपोज फॉर एग्जाम्पल यहाँ अब मैं x is equal to क्या पुट करता हूँ, जीरो, जीरो पुट करा तो y की वैल्यू क्या मिलेगी, nine minus pi into zero. अब ये तो पूरा जीरो बन जाएगा, मतलब नाइन माइनस जीरो, आंसर आ गया नाइन। यदि यहाँ से आंसर चेक करोगे तो भैया x कॉमा वाई की वैल्यू क्या आ गई, x कॉमा वाई मतलब x की जगह पर मैं जीरो पुट करा तो y की वैल्यू मेरे को क्या मिली, नाइन। ये पहला सॉल्यूशन हो गया इसका, है ना। चलिए एक और चेक करता हूँ मैं, x is equal to one, तो y की वैल्यू क्या आती देखो, nine minus pi into x मतलब वन, तो ये है नाइन माइनस पाई, है ना। आंसर चेक करोगे यदि x कॉमा वाई का तो क्या हो जाएगा, X की वैल्यू पुट करो यहाँ पर क्या वन, y की वैल्यू क्या आ जाएगी nine minus pi. Clear. Third यदि मैं देखूँ x is equal to two put करके, भैया चार सॉल्यूशन निकालना है मेरे को, तो ये नाइन माइनस पाई में x का इंटू मतलब टू पाई, तो यहाँ पर आंसर क्या मिल जाएगा मेरे को x कॉमा वाई का। जब मैंने x की वैल्यू टू पुट करी तब y की वैल्यू मेरे को नाइन माइनस टू पाई मिली। क्लियर। चलो एक और पुट करता हूँ मैं x is equal to three, तो y की वैल्यू मेरे को क्या मिलेगी है नाइन माइनस थ्री पाई। अच्छा x कॉमा वाई की जो वैल्यू मेरे को मिलेगी यहाँ पर जब मैं थ्री पुट करता हूँ तो मेरे को मिलता है नाइन माइनस थ्री पाई। किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। पाई की वैल्यू मैंने पुट करके सॉल्व नहीं करा क्योंकि वो थोड़ा टफ हो जाएगा। जब मैं पाई की वैल्यू बाईस बटे सात या थ्री पॉइंट वन फोर पुट करके उसको सॉल्यूशन करूँगा तो वो क्वेश्चन लेंदी हो जाएगा। बस आप सिंपली जो है यहाँ तक इसके सॉल्यूशन निकाल कर दे दीजिए, पाई के फॉर्म में दे दीजिए। क्लियर, ये आपका कंप्लीट हो जाता है क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट नंबर सेकेंड। ठीक है, ओके। नाउ क्वेश्चन नंबर जो दो है उसका थर्ड पार्ट देखिए। <clears throat> थर्ड पार्ट मेरे को दिया है इनने x is equal to four y, x is equal to four y. ठीक है, यहाँ तो सिंपल सा अपन इसको फोर वाई को इधर भी ला सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन अपन तो एक फॉर्म पहले ही बनाते हैं कि भैया एक x की वैल्यू फाइंड आउट की जाए, है ना। तो यहाँ तो देखो जैसे यहाँ पहले मैंने y की वैल्यू, x की वैल्यू पुट करा था, y की वैल्यू निकाल रहा था। अब इस क्वेश्चन में मैं क्या करता हूँ उसका उल्टा करता हूँ। मैंने बोला कोई कंपलसरी नहीं है भैया, मैं y is equal to zero put कर देता हूँ, है ना, और x की वैल्यू क्या हो जाएगी फोर इंटू जीरो, मतलब जीरो ही बन जाएगा। कुल मिला के जो पॉइंट मिल जाएगा मेरे को x कॉमा वाई, वो क्या मिलेगा सॉल्यूशन जिसको मैं बोल रहा हूँ। भैया जब मैंने x की वैल्यू, सॉरी x की वैल्यू मेरे को जीरो मिली जब y की वैल्यू मैंने जीरो पुट करी, पहला सॉल्यूशन। चलिए y is equal to क्या पुट करता हूँ वन, तो x क्या मिलता है देखो फोर इंटू वन मतलब फोर मिल जाएगा। तो यहाँ यदि मैं आंसर देखूँगा तो क्या हो जाएगा, x की वैल्यू मेरे को फोर मिलती है जब y की वैल्यू वन पुट करी, है ना। Y is equal to two put करता हूँ भैया, देखो x की वैल्यू क्या मिलती है फोर इंटू टू मतलब एट हो गया। यहाँ आंसर यदि देखने जाऊँगा तो मैं x की वैल्यू मेरे को आठ आती है जब y की वैल्यू कितनी है two, y is equal to three put करा।
है ना। X की वैल्यू क्या मिल जाएगी, फोर इंटू थ्री मतलब ट्वेल्व। क्या होगा भैया, जब मेरे को x की वैल्यू कब मिली बारह, जब y की वैल्यू मैंने थ्री पुट करा, तो ये क्या हो जाएँगे, इस इक्वेशन के सॉल्यूशन हो जाएँगे ना, क्योंकि अपने को क्वेश्चन में बोला था कि हर एक इक्वेशन के चार सॉल्यूशन फाइंड आउट करिए, हर एक इक्वेशन के चार सॉल्यूशन फाइंड आउट करिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर आपका टू पूरा कंप्लीट हो जाता है। तो इस तरीके से अपन जो है इस चैप्टर में क्या निकालना सीख रहे हैं, एक्सरसाइज 4.2 में सॉल्यूशन निकालना सीख रहे हैं। एक्सरसाइज 4.2 में अपन क्या सीख रहे हैं, सॉल्यूशन निकालना, ठीक है। नाउ अब इस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखेंगे अपन। एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर थर्ड, ओके, ये क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने देखिएगा। Check which of the following are solution of this equation, एक इक्वेशन दिए, एंड विच आर नॉट। बड़ी सिंपल सी बात है डियर स्टूडेंट्स, अभी जो अपन ने करा है ना, अभी जो क्वेश्चन नंबर सेकंड में करा उसका जस्ट उल्टा क्वेश्चन है ये, है ना। सेकंड नंबर क्वेश्चन में अपन ने सॉल्यूशन निकाले और यहाँ पर सॉल्यूशन दिए हैं और चेक करना है। तो चेक करना तो मैंने आपको पहले भी एक दो एग्जांपल में सिखाया। सिंपल सी एक्स और वाई की वैल्यू पुट कर दीजिए, चेक कर दीजिए, अगर दोनों एक एल एच एस और आर एच एस आपकी इक्वल आ जाएगी तो बोल देना कि ये सॉल्यूशन इसका है या नहीं है। दो चीजें बोलनी है आपको, है ना, सिंपल सी बात है। क्वेश्चन एक एक करके देखते देखिए, पहला क्वेश्चन जो दिया है वो दिया है जीरो कॉमा टू, ठीक है, जीरो कॉमा टू पहला क्वेश्चन जो दिया है, ओके, फर्स्ट क्वेश्चन कह दिया अपने को जीरो कॉमा टू। अपने को ये चेक करना है कि क्या जीरो कॉमा टू इस इक्वेशन का सॉल्यूशन है। इक्वेशन कौन सी दी अपने को डियर स्टूडेंट, ध्यान से देखिएगा। इक्वेशन दी है x minus two y equal to four, ठीक है, ओके। कैसे चेक करेंगे, सिंपल से एक्स और वाई की वैल्यू पुट करेंगे बस, है ना। तो एक्स की वैल्यू क्या पुट करी मैंने यहाँ, zero minus two into y की वैल्यू कितनी पुट करी, two is equal to four. भैया यहाँ आ गया माइनस का फोर और यहाँ आ गया प्लस का फोर। ये फोर और फोर इक्वल है क्या, है ना? तो फोर और फोर इक्वल है क्या? नहीं, नहीं दिख रहा है। मतलब इस minus four is not equal to four, इसका मतलब ये भी इसके इक्वल नहीं होगा और ये भी इसके इक्वल नहीं होगा। ये अपने को बात समझनी है। यदि ये इक्वल नहीं है तो यहाँ लिखेंगे मीन्स जो जीरो कॉमा टू था is not a solution, is not a solution, है ना, not a solution of these equation या अबो इक्वेशन या इक्वेशन का नाम लिख दीजिए, सिंपल सी बात है, इस इक्वेशन का सॉल्यूशन नहीं है। सिंपल, ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट। बस इतनी सी बात लिखनी, एस और नो, है ना, एस और नो में आंसर देना है। <clears throat> सेकंड क्या दिया है, सेकंड मेरे को दिया उनने टू कॉमा जीरो, अभी जीरो कॉमा टू था। चले इक्वेशन में पुट करते हैं अपन तो भैया इक्वेशन है मेरे पास x minus two y is equal to four, है ना, एक्स की value two minus two into zero, y की वैल्यू फोर। भैया यहाँ टू इज इक्वल टू क्या आ गया, फोर, है ना, टू इज इक्वल टू फोर और two is equal to four भी क्या है, नॉट इक्वल है। यदि ये इक्वल नहीं तो ये भी नहीं इक्वल है, है ना, तो आंसर क्या हो जाएगा, जब ये इक्वल ही नहीं है तो आंसर जो है वो नो में आ जाएगा। नो मतलब ये इसका सॉल्यूशन नहीं है। क्लियर, सेकंड पार्ट था। थर्ड पार्ट देख लेते भैया। थर्ड पार्ट क्या दिया, फोर कॉमा जीरो। बड़े आसान क्वेश्चन है, है ना, इसलिए थोड़ा सा मैं स्पीड बढ़ा के बता रहा हूँ। फटाफट देखिए इक्वेशन क्या दी है मेरे को, x minus two y equal to four, x की वैल्यू क्या दी है four minus two into y की value zero equal to four. My dear student इधर फोर बचा और इधर फोर बचा, क्या हुआ, बड़े लंबे टाइम के बाद अपने को ये चीज इक्वल मिली ना, सॉरी नॉट इक्वल टू नहीं है ना, ये क्या है इक्वल टू है, फोर इक्वल टू फोर है ना। जब फोर इक्वल टू फोर है इसका मतलब ये सॉल्यूशन है, तो आंसर क्या देंगे, yes this is the solution. Yes या नो में आंसर देना था। इक्वेशन आर नॉट, ये इसका सॉल्यूशन है। चलिए एक पार्ट और देखते हैं इसका। फोर्थ क्या दिया है, फोर्थ पार्ट क्या दिया है, फोर्थ पार्ट दिया है टू कॉमा, डियर स्टूडेंट ये थोड़ा सा एक्चुअल में रूट टू है और ये फोर रूट टू है, है ना, ये दिया हुआ रूट टू और ये दिया फोर रूट टू।
अपने को तो सेम जो है इक्वेशन में पुट करना है वैल्यू, है ना। X minus two y is equal to क्या है, फोर। ये x की वैल्यू क्या है यहाँ पर, रूट टू, और टू इंटू वाई की वैल्यू क्या है, four root two equal to four. इसको सॉल्व करा तो ये हुआ रूट टू माइनस ये हो गया एट रूट टू। भैया ये वन रूट टू है और ये एट रूट टू, तो ये घट जाएगा तो माइनस सेवन रूट टू आ जाएगा। इक्वल टू में कौन है, फोर। दोनों बराबर है क्या, नहीं, नॉट इक्वल है। ये नॉट इक्वल, इसका मतलब ये भी नॉट इक्वल, नॉट इक्वल है ना। यदि ये नॉट इक्वल है इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स का, नो। नो मतलब ये इसका सॉल्यूशन नहीं है, नो मतलब इसका एक सॉल्यूशन नहीं है। क्लियर, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन है इसका लास्ट देख लेते हैं। फर्स्ट पार्ट रिमूव कर रहा हूं मैं, है ना। फिफ्थ नंबर पार्ट देखिए इसका क्या है, one comma one. Fifth number part one comma one. Equation क्या है, x minus two y equal to four. Value put करी one minus two into one equal to four, one minus two equal to four, यहाँ माइनस वन और यहाँ इक्वल टू फोर। क्या होगा आंसर भैया, ये इक्वल नहीं है, ये भी इक्वल नहीं होगा। आंसर होगा क्या कि ये इसका एक सॉल्यूशन नहीं है, आंसर इज नो, है ना, आंसर इज नो कि ये इसका एक सॉल्यूशन नहीं है। आसान है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स, है ना। अपन ने चेक करा, पॉइंट पुट करे एक्स और वाई की जगह पर और चेक करा, यदि इक्वल टू आ गया तो बोला कि ये इसका सॉल्यूशन है, नहीं आया तो बोला इसका एक सॉल्यूशन नहीं है, है ना। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर, अ, थर्ड था एक्सरसाइज 4.2 का। इस एक्सरसाइज 4.2 का एक लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। चलिए उसको भी देख लेते क्या चीज़ है वो। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्थ बहुत आसान आसान क्वेश्चन है, कभी कभी पूछे जाते हैं, ये क्वेश्चन भी आते हैं, है ना। यदि कम नंबर का क्वेश्चन आता है तो डेफिनेटली आपको ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। ओके, ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर फोर।
ओके, क्वेश्चन नंबर फोर है, find the value of k. K की वैल्यू फाइंड आउट करनी है if x is equal to two और y इज इक्वल टू क्या हो, वन, इज द सॉल्यूशन। ये भी बोला कि x और y जो है is the solution of this equation. अरे बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हो गया। जब अपने को बोल ही दिया कि ये इस इक्वेशन के सॉल्यूशन है, इसका मतलब अपने को ये पता है कि ये, ये जो वैल्यू है x और y की वो इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो ये इसको सेटिस्फाई करेगी। इक्वेशन क्या है अपने पास, two x plus three y is equal to plus का के, है ना। अपने को पता है कि कौन इसके सॉल्यूशन भैया, x is equal to two and y is equal to one, तो इसमें पुट करे, जब पुट करेंगे तो केवल k ही बचेगा और k की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। पुट कर दीजिए टू इंटू एक्स की value two plus three into y की वैल्यू वन इक्वल टू में कौन है, k। सॉल्व करिए, ये हो गया four plus three equal to कौन है, k, है ना। ये आ गया सेवन, तो k की वैल्यूज मिल गई ना अपने को, है ना। यही तो पूछा था सिंपल सा, क्या पूछा था, k की वैल्यू फाइंड आउट करिए यदि ये इसके सॉल्यूशन है। तो माय डियर स्टूडेंट, एक्सरसाइज 4.2 में मैंने आपको जो आपकी Linear Equation in Two Variable थी उसके मैंने आपको सॉल्यूशन फाइंड आउट करना कहीं ना कहीं सिखाया है, ठीक है। ये एक्सरसाइज यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। ओके, थैंक यू।